हम निवेदन करेंगे सुसी प्राची देवी जालाउन से आठ मिनट की जै स्रीकाशि विष्वनात भगवान की जै लोका भीरामं रणरंग धीरं राजीवनेत्रं रगुवंशनात्म कारुन्यरूपम करुणा करंतम स्री रामचंद्रम शरणं प्रुपद्धे स्री रामचंद्रम शरणं प्रुपद्धे स्री तुलिसी दास जी के पद कमल बारं बार मनां गुणों गावं शिये राम के स्री हनुमत हो सहा आज के इस कारिक्रम की आन बानशान स्री हनुमान चालिशा में स्री हनुमान जी महराज के स्वयश का वरणान है और आज का दिन देखें तो बड़ा ही अच्छा संयोग है कि आज मंगलवार का दिन है और आप हम सभी स्री हनुमान जी महाराज की कथा का गायन श्रवन लाव प्राप्त कर रहे हैं हनुमान जी महाराज के रूप में स्री सद्गुरुद्यो भगवान की बहुत बड़ी भूमिका है जैसे सद्गुरुद्यो भगवान एक जीब आत्मा को परमात्मा से मिलाने का काम करते हैं उसी प्रिकार स्री हनुमान जी महाराज अपने इस पूरे कथा प्रांगण में जो उनका परम राम भक्त है उसको उनके राम से मिलाने का काम करते हैं और स्री राम जी की कथा सुनकर स्री हनुमान जी महराज प्रशन होते हैं किसी व्यक्ति ने स्री हनुमान जी महराज से पूछा कि आपने इतने बड़े समुद्र को कैसे लांग लिया आपने मुद्रका को भी मुख में रख लिया तो स्री हनुमान जी महराज ने कहा कि हाँ हमने मुद्रका को मुख में रखा हाँ हमने इतने बड़े समुद्र को भी लांगा तो यहाँ इस चौपाई का दर्शन है कि प्रभू मुद्र का मेली मुख माही जलदी लांग गए अच्छ रजनाही तो हनुमान जी महराज ने उस व्यक्ति से कहा कि मैंने मुद्रिका को मुख में नहीं रखा है, मुद्रिका को मैंने नहीं रखा है, पर मुद्रिका में लिखा था राम नाम, मैंने उस राम नाम को अपने मुख में रखा, इसलिए मैंने इस समुद्र को लांग लिया. और एक व्यक्ति ने श्री शिव जी से पूछा, काशी विश्वनाजी से भनवान संकर अगवान से पूछा कि आपने बिश्गा प्याला कैसे पान कर लिया तो श्री संकर अगवान जी बोले कि मेरे अंदर स्री राम नाम है मैं राम जी का भक्त हूँ मेरे अंदर राम नाम है और मेरे कंठ में भी राम नाम है इसलिए मैंने बाहर से विश्गा पान किया और अंदर से आया राम इसलिए मेरे कंठ में विश्गा हो गया स्री हनमान जी महराज ने भी अपने मुख में राम नाम को रखा Shri Siv Bhagawan ने भी अपने मुक में Shri Rama नाम को रखा इसलिए आप सबसे भी प्रातने हैं कि आप अपने जीवन में Shri Rama नाम को धारन करें इसी के साथ अपनी वानिक और राम जैसी आरा म भूट सुन्दर